कि प्रेस कॉंफरेंस में आप सबका स्वागत हैं आज आपके सामने दो एहम मुद्दे आपके माद्यम से जम्मू कश्मीर के लेट्रेंग गोवर्नर शिरी मनोज सिना जी के आगे रखना चाहता हूं अगर सिना साहब ने इसके ओपर विचार नहीं किया तो जम्मू बरबाद हो जाएगा मैं जब आप सबको पता है कि जम्मू के अंदर रिलाइंस कंपनी पहला स्मार्ट बजार खोलने लगी है इसके लिए हमने पहले भी एक साल पहले इसका विरोध किया था और जम्मू बंद किया था लेकिन अब गुप चुप तरिके से ये स्मार्ट बजार खोलने लगी है वपारी वर्ग जो है पूरा इसका विरोध करता है रिलाइंस बहुत बड़ी कंपनी है और मैं समझता हूँ छोटे शहर में और बड़े बड़े स्टोर खोलने जा रही है इससे छोटा वपारी जो है टोटल खतम हो जाएगा टोटल बर्बाद हो जाएगा ट्रेडर फेडरेशन हमेशा वपारियों के साथ खड़ी है हमेशा छोटे वपारियों के साथ लड़ती रही है और आगे भी लड़ती रहेगी लेकिन जम्मू के अंदर गली महले में छोटी छोटी दुकाने हैं छोटी छोटी जो गली महले में दुकाने चलाते हैं और अब जो है जम्मू के अंदर रिलाइंस जैसी कंपनी बड़े-बड़े स्टोर खोलेगी तो मैं समझता हूँ हर एक छोटे वपारी को इसको नुक्सान होगा और जो छोटा वपारी है वो खत्म हो जाएगा आपने देखा होगा कि नहर के ओपर वालमार्ट बेस्ट प्राइज खुला था और आज भी खुला है और पांच किलो मिटर के डायरे में जितने भी छोटे वेफसाए करने वाले हैं वो सारे खत्म होगे 2011 में जब वालमार्ट खुला था तो सरकार ने हमें कहा था कि एक जम्मू के अंदर खुलेगा और एक कश्मीर के अंदर खुलेगा लेकिन जम्मू के अंदर खुल गया लेकिन कश्मीर के अंदर नहीं खुला गया मतलब साफ है कशमीर की पॉलिटिशन कशमीर की बीरोक्रेसी एड्मिसेशन पूरे कशमीर के वपारियों के साथ है आपने पछले दिनों देखा होगा जिस तरह से हमारे कशमीर के सेब वपारी जो है उनको थोड़ी ट्रांस्पोर्ट की प्राबलमों आ गई किस तरह से कश्मीर के पॉलिटिशन और भीरोक्रेसी पूरा कश्मीर से लेके लखनबूर तक रासता खुलवाने लगे सारे कश्मीर के पॉलिटिशन एक तरफ होगे लेकिन जब भी जम्मू के वपारियों की बात आती है जम्मू का कोई भी politician जो है हमारे वपारियों के साथ नहीं खड़ा होता कोई भी administration जो है जम्मू के लोगों के साथ नहीं खड़े होती आज जम्मू का वपारी जो है खतम होने के कागार के ओपर है क्या कारण है कि जो जम्मू की government है जो जम्मू की सरकार है वो वपारियों की बात नहीं सुनती आपने देखा होगा जो जम्मों के अंदर Reliance Mart जो खुलने वाला है उसके अंदर grocery आइटम भी केगी electronic आइटम भी केगी उसके अंदर medicine भी केगी उसके अंदर wine और beer भी केगी Reliance बहुत बड़ी company है और मैं समझता हूँ बड़े बड़े एरबोट का काम कर रही है बड़े बड़े gas pipeline है Reliance के पास जीयों का network है जो पूरे देश और विदेश में काम करते हैं जो इतनी बड़ी company है वो जम्मू के जम्मू छोटे से शहर में आके आटा चावल और दवाईय बेचेगी और क्या संदेश है कि एक बड़ा मगर मच जो है चोटी मचलियों को पूरा खा जाएगा और मैं समझता हूँ सरकार को चाहिए कि बड़ी company जो है बड़ा काम करे और चोटे लोग जो है चोटा वेशाय करे इसलिए देश में सरकार की तरफ विश्वास पैदा होता है सरकार के उपर उमीद जागती है और जिस तरह से हमने हमेशा सरकार को यह कहा है कि जिस शहर में तीन क्रोड से कम वादी है वहाँ इन चीजों के स्टोर जो है जम्मू में नहीं आने चाहिए और आरेडी जो हमारा जम्मू है वो मिल्टन सी हिट स्टेट है